Good morning everyone. A very good morning to all of you bachcho. We are live on Kreatryx YouTube channel, my dear friends, back again with the Lakshya batch two point oh for analog electronics. और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बेटा oscillators का पार्ट टू, जिसके बाद आपका oscillator वाला टॉपिक पूरा हो जाता है। ओके, तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे श्मिट ट्रिगर के बारे में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे bistable, monostable, astable multi vibrator के बारे में। और आपको सीखना क्या है? आपको बेटा ये सीखना है कि इन टॉपिक्स के जो सर्किट होते हैं उन सर्किट्स को कैसे एनालाइज करते हैं, क्या उनका अप्रोच रहना चाहिए, क्या स्ट्रैटेजी रहना चाहिए। क्योंकि अगर आप अप्रोच सीख गए तो कल को एग्जाम में अगर आपको कोई नया सर्किट भी बन के मिलता है which is different from everything you have studied, तब भी आप सॉल्व कर पाओगे। तो इसको एक नेटवर्क एनालिसिस की नजर से देखिएगा, इसका पूरा एनालिसिस समझिएगा, क्योंकि यहां पे आप लोगों का ट्रांजिएंट वाला पार्ट भी काम में आएगा in astable and monostable multi vibrator. तो ये सारी चीजें आज डिस्कस करेंगे। तो जितने भी बच्चों को ये लग रहा था कि सर पॉजिटिव फीडबैक वाले सवाल नहीं बन पा रहे हैं, अब आपसे पॉजिटिव फीडबैक के क्वेश्चंस भी सॉल्व होंगे अगर आप इस लेक्चर को ध्यान से फॉलो करते हैं। तो इससे पहले कि मैं शुरुआत करूं बच्चों, एक बार जल्दी से लाइक हिट कर दीजिए, अपनी अटेंडेंस मार्क कर दीजिए, सबको बता दीजिए that Ankit sir is now live by sharing the link of the session as much as possible. Share कर दीजिए भाई, क्योंकि हम लोग कोर्स के एंड पे आ रहे हैं अब, ठीक है। इस वीक में आपका पूरा का पूरा analog electronics वाइंड अप हो जाएगा। तो यार अब लास्ट लास्ट में थोड़ा सा जोश दिखाएंगे, थोड़ा सा एनर्जी दिखाएंगे, एकदम सुस्त नहीं पड़ेंगे, क्योंकि ये कोर्स हम लोगों ने काफी फास्ट ट्रैक वे में किया है। नंबर ऑफ डेज अगर मैं बोलूं तो काफी मिनिमम लिए हैं और नंबर ऑफ आवर्स में हमने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है। चलो बहुत ही बढ़िया विशाल, बहुत ही अच्छी बात है अगर आपने कंप्लीट किया एनालॉग का कोर्स। चलो फिर शुरू करते हैं। तो देखो कल पहले मैंने एक oscillator छोड़ दिया था आज के लिए, सबसे पहले मैं वहीं से शुरू करूंगा, that is the crystal oscillator. तो आज का डिस्कशन जो हमारा स्टार्ट होगा बेटा, that will start from crystal oscillator. अब क्रिस्टल oscillator क्या होता है बेटा? एक ऐसा crystal which is piezo electric in nature, जहां पे मैकेनिकल वाइब्रेशन आपको एक इलेक्ट्रिकल ऑसिलेटरी रिस्पॉन्स देती है, ठीक है। यानी कि यहां पे क्रिस्टल के अंदर मैकेनिकल वाइब्रेशन होता रहता है, जिससे कि एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल पैदा होता है which is oscillatory in nature, which is like a square wave. तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? Crystal oscillator. तो यहां पे हम लोग क्या बोल रहे हैं, देखो अभी तक आपने जितना भी रेजोनेंस पढ़ा, जितना भी आपने ऑसिलेशन पढ़ा, वहां इलेक्ट्रिकल ऑसिलेशन थे। तो हम यहां पे क्या बोल रहे हैं? Electrical resonant circuit electrical resonant circuit is replaced by is replaced by mechanical mechanical resonant circuit where a piezoelectric crystal where a piezoelectric crystal piezoelectric तो समझते हो ना, जिसपे अगर मैकेनिकल फोर्स या प्रेशर लगाया जाए तो it generates a electrical signal. तो यहां पे ये जो पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल होता है it undergoes it undergoes सेवा बेटा इस महीने के एंड से पहले वीडियो पब्लिक नहीं होंगी, undergoes mechanical oscillation mechanical oscillations to produce electrical oscillatory response. ठीक है, जब उस पे मैकेनिकल ऑसिलेशन होंगे तो उसका जो आउटपुट इलेक्ट्रिकल में आएगा that will also be oscillatory in nature, that will also be oscillatory in nature. तो आपने इलेक्ट्रिकल रेजोनेंट सर्किट को रिप्लेस कर दिया है एक मैकेनिकल रेजोनेंट सर्किट से। और इसके अंदर पता है खासियत क्या होती है? It has high degree of stability, high degree of stability. Sir इसका क्या मतलब हुआ? इसका यह मतलब हुआ मेरे बच्चों कि इसका जो इलेक्ट्रिकल फ्रीक्वेंसी होता है ना, that remains constant, frequency remains constant. ठीक है, तो यानी कि इसकी फ्रीक्वेंसी बदलती नहीं है। जैसे कि मान लो आपने क्रिस्टल oscillator आज खरीदा, अगर आप सोचोगे कि भाई एक साल बाद इसकी फ्रीक्वेंसी क्या रहेगी, तो frequency will remain the same, it will not change with time, it will not change with temperature. जिस फ्रीक्वेंसी के लिए इसको डिजाइन किया गया है ना, ये उतनी ही रहेगी। और इसका सबसे ज्यादा यूज पता है कहां देखने मिलता है? माइक्रो प्रोसेसर और माइक्रो कंट्रोलर्स के अंदर। वहां पे जो क्लॉक सिग्नल अपने को चाहिए होता है वो जनरेट किया जाता है with the help of a crystal oscillator. ठीक है, तो useful for Clock signal in microprocessor and microcontroller. ठीक है भैया जी, तो क्लॉक सिग्नल के तौर पे इसको काफी ज्यादा यूज किया जाता है। ठीक है भाई, तो क्लॉक सिग्नल के तौर पे इसको यूज करते हैं in microprocessor and microcontroller. ये बात समझ में आई क्रिस्टल oscillator क्या होता है? तो बेसिकली एक पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल है जिसके अंदर मैकेनिकल वाइब्रेशन से पैदा हो रहे हैं इलेक्ट्रिकल ऑसिलेशन। लेकिन इसका एनालिसिस करने के लिए हम इसका एक इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट बनाते हैं, यानी इसको एक सर्किट से रिप्रेजेंट करते हैं so that we can analyse. अब देखो इसका सर्किट कैसे बनता है। इसका सर्किट बेटा ऐसे बनता है, देखिएगा, एक R L C series circuit आपका बनता है और इसके पैरेलल में एक कैपेसिटर भी आपका लगता है। ठीक है जी, ये हो गया आर एल सी और ये हो गया सी पी। ठीक है, तो ये इसका इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट है जो कि एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइंड है। यहां पे आर क्या है? आर आपको बताता है डैम्पिंग या विस्कोसिटी भी आप कह सकते हो। ठीक है, तो R is the viscous damping या फिर क्रिस्टल के अंदर जो लॉसेज हैं और इंटरनल लॉसेस। बेसिकली लॉस को आप इलेक्ट्रिकल नेटवर्क में तो रेजिस्टेंस से ही दिखाते हो ना भाई, तो यहां पे जो भी आपके क्रिस्टल के अंदर लॉस आ रहे होंगे that you are representing as a resistor. अब L क्या है बेटा? L बताता है क्रिस्टल का मास। जैसे आप कंट्रोल सिस्टम में भी पढ़ते हो ना, मैकेनिकल सिस्टम, तो वहां पे भी तो आप यही पढ़ते हो कि मास को इंडक्टेंस से रिप्लेस कर सकते हैं। C बताता है स्टिफनेस। ठीक है, ये चीज एक्चुअली ना कंट्रोल सिस्टम में पढ़ी जाती है, जहां मैथमेटिकल मॉडलिंग हम पढ़ते हैं तो हम वहां ये देखते हैं कि कैसे मैकेनिकल सिस्टम को इलेक्ट्रिकल में लेके आते हैं। ठीक है, mechanical equivalent of electrical circuit नहीं, electrical equivalent of mechanical system. Saurabh भाई उल्टा मत जाओ, मैकेनिकल इक्विवेलेंट का मतलब क्या हुआ कि इलेक्ट्रिकल सर्किट था उसको हमने मैकेनिकल में कन्वर्ट कर दिया, लेकिन यहां पे एक मैकेनिकल सिस्टम था, एक क्रिस्टल था, उसका मैं इक्विवेलेंट सर्किट बना रहा हूं। और ये सी पी क्या है? सी पी एक्चुअल कैपेसिटेंस है बिटवीन एनोड एंड कैथोड।
ये स्टिफनेस वाला फंडा क्या है ना, आपको मैं एक चीज बताऊं, मैंने क्या बोला, जो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल है उसके जो एटम्स हैं वो मैकेनिकली वाइब्रेट कर रहे हैं। तो जब भी एक एटम अपनी पोजीशन से हिलता है ना, तो बाकी के सभी एटम उसको उसकी ओरिजिनल पोजीशन में लाने की कोशिश करते हैं। तो एक स्प्रिंग की तरह बिहेव करता है कि जैसे अगर स्प्रिंग स्ट्रेच हुआ ना, तो स्प्रिंग वापस से अपनी ओरिजिनल कंडीशन में आने की कोशिश करेगा, तो उसी का जो स्टिफनेस है उसका रेसिप्रोकल है कैपेसिटेंस। तो सी क्या बता रहा है, स्टिफनेस बता रहा है बेटा, जहां पे कि जब आपके एटम ऑसिलेट करते हैं तो how much they want to return to their original position. ठीक है भाई। और देखो भाइयों, आप लोगों का रिस्पॉन्स बहुत खराब हो रहा है, अगर इस तरह से रहेगा तो मैं ये वाला लेक्चर अभी डिसकंटिन्यू कर दूंगा, क्योंकि इतना तो यार कंसिस्टेंसी बनाना पड़ेगा ना, क्या अटेंडेंस तुम लोग ले आए हो। और अगर ये चीज़ लग रहा है कि वीडियोस बाद में तो पब्लिक हो ही जाएंगे तो बाद में देख लेंगे, तो फिर मैं चलो ये भी कर देता हूं कि आपका एनालॉग पब्लिक होगा लेकिन ओपैम्प दोबारा पब्लिक नहीं होगा। मतलब मॉसफेट से आगे के लेक्चर अब कभी पब्लिक नहीं होंगे। This is the last, you can watch them till Tuesday. तो ट्यूसडे के बाद ओपैम्प पब्लिक नहीं होगा, जो भी पब्लिक होगा वीडियो मॉसफेट से पहले तक का होगा। ठीक है, ओपैम्प या उसके बाद का एक भी लेक्चर नहीं। चलो अब देखो यार, यहां पे ना दो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी आ जाती हैं, एक तो सीरीज आर एल सी सर्किट के कारण और एक ये पैरेलल कैपेसिटर के कारण। तो यहां पे इस सर्किट के अंदर दो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी बनेंगी because it has a order higher than two, इसका ऑर्डर टू से भी ज्यादा है। और हमें रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी से ही मतलब है भाई, उसी फ्रीक्वेंसी का ऑसिलेशन बनेगा। तो circuit has two resonance frequencies, और चाहे तो तुम एडमिटेंस का इमेजिनरी पार्ट जीरो करके निकाल भी सकते हो। One due to series R L C circuit and other due to parallel capacitance C P. ठीक है भाई, due to parallel capacitance C P. ये बात क्लियर हुई। तो यहां दो बनेंगी और आप चाहो तो डिराइव कर सकते हो जैसे नेटवर्क में करते थे कि इमेजिनरी पार्ट ऑफ इंपिडेंस या imaginary part of admittance will be zero. ठीक है, तो इसका जो रिस्पॉन्स आता है ना, रिस्पॉन्स कैसा आता है, अगर हम इंपिडेंस वर्सेस ओमेगा को रिप्रेजेंट करें देखो इसका जो रिस्पॉन्स आता है ना वो कुछ इस टाइप से आता है, पहले घटती है इंपिडेंस, फिर बढ़ती है, फिर घटती है। मॉड जेड वर्सेस ओमेगा की अगर बात करें, यहां पे ये दो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी आपको मिल जाती हैं भाई। एक तो जिस पे आपका इंपिडेंस मिनिमम हो रहा है, ठीक है, एक जिस पे एडमिटेंस मिनिमम होगा, या ये कह दो इंपिडेंस आपका मैक्सिमम हो जाएगा, ठीक है। यहां पे आपका एडमिटेंस मिनिमम होगा, या फिर ये कह सकते हो इंपिडेंस will be maximum, ठीक है। तो ये ओमेगा वन और ये ओमेगा टू। अब इसमें सर्किट का रिस्पॉन्स कैसा होता है बेटा, देखो यहां तक तो कैपेसिटिव होता है, फिर इंडक्टिव होता है, फिर वो जो पैरेलल वाली कैपेसिटेंस है ना वो डोमिनेट करने लगती है, फिर से ये कैपेसिटिव हो जाता है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में कैपेसिटिव होता है यानी ओमेगा के साथ साथ इंपिडेंस गिरती है, और फिर इंडक्टिव होता है यानी कि ओमेगा के साथ साथ कैपेसिटेंस सॉरी इंपिडेंस बढ़ती है, और फिर फिर से कैपेसिटिव हो जाता है यानी ओमेगा के साथ फिर से इंपिडेंस गिरने लगती है। तो omega one is resonance frequency due to series resonance, due to series resonance, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी भाई, इसकी वैल्यू आती है one by root L C, ठीक है। और ओमेगा टू होता है resonance frequency due to parallel capacitance one by root L C equivalent, और ये सी इक्विवेलेंट क्या होता है ना, C C P by C plus C P. तो ऐसे करके आपके पास दो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी आती हैं भाई। तो इस क्रिस्टल oscillator के अंदर दो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी आती हैं, और ये जो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी होती है ये डिपेंड करती है बेटा क्रिस्टल की थिकनेस पे। किस पे डिपेंड करती है? क्रिस्टल की थिकनेस पे। यानी कि जब आपको क्रिस्टल डिजाइन करना है तो आपको ये भी ध्यान में रखना है बेटा कि कितना थिकनेस लेके चल रहे हो, डिपेंडिंग अपॉन आपको कितना फ्रीक्वेंसी जनरेट करना है।
तो आप कहते हैं resonance frequency F naught is directly proportional to one by thickness. तो therefore thickness must be varied to vary F naught. तो जिस हिसाब से आपको रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी चाहिए उस अनुसार आप क्रिस्टल की थिकनेस को सेटअप करते हो। क्योंकि बेसिकली यार देखो, है तो ये मैकेनिकल वाइब्रेशन ही ना, है तो ये मैकेनिकल रेजोनेंस, यानी कि आप लोग को जो है ना इसी हिसाब से क्रिस्टल को डिजाइन करना पड़ेगा कि ये आपको डिजायर्ड फ्रीक्वेंसी दे पाए। और दूसरा क्रिस्टल oscillator का यह भी फायदा होता है कि इसका क्वालिटी फैक्टर बहुत हाई होता है, which is desirable. किसी भी रेजोनेंट सर्किट में ना हाई क्वालिटी फैक्टर डिजायरेबल होता है। क्वालिटी फैक्टर क्या बताता है बेटा, एक तरह से energy stored by energy dissipated. तो हाई क्वालिटी फैक्टर का मतलब क्या है कि ज्यादातर एनर्जी आपकी स्टोर होती है और बहुत ही कम एनर्जी आपकी सर्किट में डिसिपेट हो रही है, यानी most of the energy gets stored. और सही बात है Dipankar, it shows the sharpness of the curve. जितना शार्प होता है एक तरह से उतना ही कम आपका कर्व स्प्रेड होता है, या उतना ही रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी पे आप ये कह सकते हो कॉन्सेंट्रेटेड होता है। अब देखें भाई, अब देखो oscillators के अंदर हम डिफाइन करते हैं बेटा एक फिगर ऑफ मेरिट। क्या डिफाइन करते हैं? Figure of merit. Figure of merit ये बताता है कि ये oscillator कितना बेहतरीन है। क्या बताता है ये? कि ये oscillator कितना बेहतरीन है। डिस्क्राइब्स the performance और और क्वालिटी ऑफ एन oscillator. ठीक है, एक oscillator की क्वालिटी को डिस्क्राइब करता है उसका फिगर ऑफ मेरिट। तो इसका जो फिगर ऑफ मेरिट लिया जाता है ना oscillator का, ऐसे लिखते हैं d theta by d omega या फिर d theta by d F. ठीक है, अब यहां पे डी या थीटा क्या होता है? Theta is the phase angle of oscillator.
ठीक है भाई, फेज एंगल ऑफ oscillator. और ये जो निकाला जाता है ना बेटा, ये निकाला जाता है near to the resonance frequency. जैसे अब आप ये देखो कि ये जो आपके पास फ्रीक्वेंसी वाला ग्राफ आ रहा है, अब इसके अंदर अगर आप देखोगे तो आपके पास ग्राफ ऐसे आ रहा है ना, ठीक है। अब इसमें अगर हम देखें just below F S and just after F S, क्या हो रहा है, आपका सर्किट का नेचर कैपेसिटिव से इंडक्टिव जा रहा है। यहां पे सर्किट का नेचर कैपेसिटिव है और यहां पे आपका नेचर इंडक्टिव है। तो यहां पे आप क्या कहेंगे कि फिगर ऑफ मेरिट, ये फ्रीक्वेंसी को आप बोल दो एफ एस प्लस और इसको बोल दो एफ एस माइनस। तो आप कहेंगे फिगर ऑफ मेरिट क्या होगा बेटा, इंडक्टिव के लिए एंगल नाइंटी लोगे, कैपेसिटिव के लिए माइनस नाइंटी ले लोगे अपॉन डी एफ, ठीक है। This tends to infinity, that is why it is highly stable, है ना। डी एफ क्यों इंफिनिटी हो गया, डी एफ क्यों टेंडिंग टू जीरो हो गया, क्योंकि ये दोनों पॉइंट एफ एस के बहुत ज्यादा क्लोज हैं। तो किसी भी अगर oscillator का किसी भी oscillator का अगर आपको स्टेबिलिटी जज करना है तो आप उसका फिगर ऑफ मेरिट निकालते हो। अभी तक जितने oscillator पढ़े इवन के उनका भी अगर आपको पढ़ना है ना स्टेबिलिटी या क्वालिटी की ये कितना अच्छा oscillator है, तो आप फिगर ऑफ मेरिट निकालिए, जितना हाई आएगा उतना ही बेहतर आपका oscillator है। इसके लिए करना क्या पड़ता है, जो भी oscillator है उसका फेज शिफ्ट निकालना पड़ता है बेटा, और फेज शिफ्ट निकाल करके उसके बाद d theta by d F से क्या आ जाता है, फिगर ऑफ मेरिट। ये बात क्लियर हुई? तो ये पैरामीटर इंपॉर्टेंट है, गेट में तो नहीं लेकिन अदर एग्जाम में इसके बारे में आपसे पूछ सकते हैं। बात क्लियर है ना? तो क्रिस्टल oscillator के बारे में देखो, गेट में तो नहीं आएगा सवाल, लेकिन क्रिस्टल oscillator के बारे में अदर एग्जाम्स में पूछा जा सकता है, इसीलिए back of the mind crystal oscillator को भी अपने दिमाग में रखिएगा, क्योंकि देखो प्रैक्टिकली बात करें तो बहुत ज्यादा यूजफुल डिवाइस है। जितने भी अपने डिजिटल सर्किट है उसमें क्लॉक देने के काम में आती है। तो एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको होनी ही चाहिए कि क्रिस्टल oscillator क्या होता है और कैसे ये काम करता है। तो मुझे बताओ सब लोगों को यहां तक क्लियर है? अगर यहां तक क्लियर है तो हम मल्टी वाइब्रेटर और श्मिट ट्रिगर की तरफ चलते हैं, बट एक बार कंफर्म कर देंगे सभी लोग, is this clear? बताइए।
Clear है? चलिए बहुत ही बढ़िया। अब हम आते हैं बेटा श्मिट ट्रिगर और बाईस्टेबल मल्टी वाइब्रेटर। पहले तो ये मल्टी वाइब्रेटर होते क्या है? देखो वाइब्रेटर का मतलब होता है समथिंग that vibrates. Vibrates का मतलब क्या होता है? जो अपनी स्टेट को लगातार बदलती रहे। तो मल्टी वाइब्रेटर होते हैं जिनकी मल्टीपल स्टेट्स होती हैं, जिनके बीच में ये वाइब्रेट करते हैं। जैसे मान लो एक स्विच है, स्विच की दो स्टेट हो सकती हैं, that is कौन कौन सी स्टेट हो सकती है? ऑन और ऑफ, ऑन और ऑफ, ये दो स्टेट हो सकती हैं स्विच की। तो अगर आप स्विच को लगातार बार बार ऑन ऑफ ऑन ऑफ करते रहोगे तो that is also a multi vibrator with two states. तो ऐसे सिस्टम जो कि वाइब्रेट करते हैं दो या दो से अधिक स्टेट के बीच में, they are said to be multi vibrator. ठीक है, तो हम लोग यहां पे क्या कहते हैं, सिस्टम्स that oscillate. ये देखो यूजुअली तो दो ही स्टेट ली जाती हैं, बट फिर भी जनरल डेफिनेशन के लिए systems that oscillate between two or more than two states continuously are called as multi-vibrators. ठीक है जी। अब देखो दो तरह की स्टेट होती है बेटा, दो तरह की। एक होती है इसके अंदर स्टेबल स्टेट और एक होती है अनस्टेबल स्टेट। स्टेबल स्टेट हम उसको कहते हैं जिसमें अगर मल्टी वाइब्रेटर चला गया तो उसे बाहर निकालने के लिए कुछ ना कुछ एक्सटर्नल इनपुट देना पड़ेगा। मतलब बिना कोई इनपुट दिए एक मल्टी वाइब्रेटर अपनी स्टेबल स्टेट को नहीं छोड़ेगा। और दूसरी होती है अनस्टेबल स्टेट, जिस स्टेट से वो अपने आप स्विच कर जाता है दूसरी स्टेट में without the need of an external input. ठीक है, तो जो अगर स्टेबल स्टेट में है तो ये वहीं रहना चाहेगा, अगर आप इसे बाहर निकालना चाहते हो तो आपको कोई ना कोई इनपुट देना पड़ेगा। और दूसरी होती है स्टेबल अनस्टेबल स्टेट, जिससे ये अपने आप बाहर आ जाता है without the need of any external input. ये बात समझ में आई? ये बात समझ में आई कि मल्टी वाइब्रेटर की दो स्टेट होती हैं, स्टेबल स्टेट, तो इसमें क्या है, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं M V multi vibrator can stay in this state, can stay in this state for an indefinite amount of time for an indefinite amount of time until an external input is applied. ठीक है भाई, until an external input is applied. Example भी दीजिए बेटा, अभी मल्टी वाइब्रेटर्स पढ़ने ही जा रहे हैं, अभी परिभाषा समझ रहे हैं, फिर इनके सर्किट देखेंगे। हिमांशु अभी कैसे विजुअलाइज कर लोगे बताओ बिना सर्किट देखे? गजब आदमी हो, थोड़ी ना मल्टी वाइब्रेटर यहीं खत्म हो जाएगा। आज का पूरा लेक्चर इसी के लिए डेडिकेटेड है। दूसरा होता है बेटा अनस्टेबल स्टेट। अनस्टेबल स्टेट, तो इसमें क्या होता है, multi vibrator leaves this state after a certain time, after a certain time without the need of any external input. ठीक है, ठीक है भाई, हाँ जी, ये बात क्लियर हो गई। अब ध्यान से सुनिएगा, चलो हिमांशु जी के हिसाब से एक एग्जाम्पल देते हैं ताकि हिमांशु जी विजुअलाइज कर पाएं। अब आप सभी बच्चे लोग हो, तो आप लोगों की जो स्टेबल स्टेट है ना वो सोते हुए है, आप आराम से सोते रहो, कोई एक्सटर्नल इनपुट की जरूरत नहीं है आपको सोने के लिए, आप सो तो जाओगे ही थक के हार के, ठीक है, बोर होकर के सो जाओगे। लेकिन आपको स्टेट से अगर मुझे बाहर निकालना है, अगर जगाना है, तो एक एक्सटर्नल इनपुट की जरूरत पड़ेगी। वो मम्मी पापा की चप्पल हो सकती है, ठीक है, वो अलार्म हो सकता है, वो किसी का कॉल हो सकता है, कोई भी एक्सटर्नल इनपुट की जरूरत पड़ सकती है उस स्टेट से बाहर आने के लिए। और जब तुम जगे होते हो वो है तुम्हारी अनस्टेबल स्टेट, ठीक है, क्योंकि उससे तुम्हें सो ही जाओगे थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर अगर पढ़ने बैठोगे थोड़ी देर बाद तुम सो ही जाओगे, इसके लिए किसी एक्सटर्नल इनपुट की जरूरत नहीं पड़ेगी, इस स्टेट को तुम अपने आप छोड़ दोगे। लेकिन जो स्टेबल स्टेट है ना सोने वाली, उससे जगने के लिए इनपुट की जरूरत है। तो इस तरह के सिस्टम्स को हम क्या बोलते हैं, मल्टी वाइब्रेटर। बात क्लियर है?
मल्टी वाइब्रेटर का मीनिंग क्लियर हुआ। अब देखो मल्टी वाइब्रेटर बेटा तीन तरीके के होते हैं। पहला होता है बाईस्टेबल मल्टी वाइब्रेटर। इसमें क्या होता है कि दोनों की दोनों स्टेट स्टेबल होती हैं, यानी कि अगर मान लो दो स्टेट डिजिटल की टर्म्स में बात करें, हाई और लो, अगर हाई और लो दोनों ही स्टेबल हैं तो हाई से लो जाने के लिए या लो से हाई आने के लिए आपको एक्सटर्नल इनपुट देना पड़ेगा, अन्यथा अगर सिस्टम लो में है तो लो में ही रह जाएगा और सिस्टम अगर हाई में है तो हाई में ही रह जाएगा। इसका बेस्ट केस एग्जांपल ले सकते हो लैच। डिजिटल के अंदर जो लैच होता है उसमें क्या होता है कि जो भी बिट उसने स्टोर कर ली वही बिट उसके अंदर हमेशा के लिए स्टोर्ड रह जाएगी, वो वैल्यू कभी भी चेंज नहीं हो सकती है। तो that is a latch basically. तो हम वही बात कर रहे हैं, bistable multi vibrator, bistable element, latch, all of these are the same thing, जहां दोनों ही स्टेट स्टेबल होती हैं। अगर आपने उसमें हाई डाल दिया तो हाई ही रहेगा जब तक कि आप उसको अपने से चेंज ना करो लो पे, वो अपने आप लो नहीं आएगा। और अगर आपने लो रख दिया तो लो ही रहेगा, वो खुद से हाई नहीं जाएगा जब तक आप उसे हाई ना लेकर के जाएं। तो हम लोग क्या बोल रहे हैं कि this multi vibrator has two stable states, two stable states, example high and low. So when we wish to change the state, when we wish to change the state of multi-vibrator, we need to apply, we need to apply an external input. समझे? और श्मिट ट्रिगर जो होता है ना वो ऐसा ही होता है। श्मिट ट्रिगर क्या है? श्मिट एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने एक सर्किट बताया, ठीक है, वो ओपैम्प के पॉजिटिव फीडबैक से बना। उसके केस में अगर स्टेट बदलनी है तो फिर आपको एक्सटर्नल इनपुट देना पड़ेगा, ठीक है। तो एग्जाम्पल यहां पे क्या हो सकते हैं? श्मिट ट्रिगर हो सकता है, लैच हो सकता है। मुझे बताओ ये क्लियर हुआ ना एग्जाम्पल लैच वाला भी? बोलो जल्दी से। डिजिटल में जो लैचेस होते हैं ना, they are also bistable multi vibrator.
अगला होता है भाई मोनोस्टेबल मल्टी वाइब्रेटर। नाम से समझ आ रहा है इसकी एक स्टेट स्टेबल होगी, जैसे तुम लोग की है ना सोने वाली स्टेट स्टेबल है, तो इसकी एक स्टेट स्टेबल होगी जिससे दूसरी स्टेट में जाने के लिए यानी स्टेबल से अनस्टेबल जाने के लिए आपको एक्सटर्नल इनपुट लगाना पड़ेगा। जैसे तुमको सोते से जगाने के लिए अलार्म लगाना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन जगते हुए से सो ही जाओगे कुछ देर बाद, ये पक्का है। यानी ये मल्टी वाइब्रेटर अनस्टेबल स्टेट से स्टेबल में अपने आप आ जाएगा कुछ देर बाद, ये गारंटीड है। बट स्टेबल से अनस्टेबल में ले जाने के लिए क्या होगा, आपको यहां पे एक्सटर्नल इनपुट देना पड़ेगा, ठीक है। तो हम लोग बोल रहे हैं this multi vibrator only has one stable state while other state is unstable, other state is unstable, ठीक है। To shift multi-vibrator from stable to unstable state, from stable to unstable state, we need an external input, ठीक है, while it itself comes back from unstable state to stable state, from unstable state to stable state after certain time, after certain time called as pulse width, ठीक है भाई। कुछ समय बाद अपने आप आ जाएगा भाई, कितनी देर के बाद आ जाएगा अपने आप नीचे, पल्स विड्थ के बाद, पल्स विड्थ, ठीक है, ये बात क्लियर हो गई।
तो जितनी देर के बाद ये अपने आप लौट के आता है उस ड्यूरेशन को आप क्या कहते हो भाई? Pulse width. तो मोनोस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर का ना एक्चुअली पर्पज ही ये होता है पल्स बनाने के लिए। जैसे मान लो आपको एक पल्स सिग्नल चाहिए जो कि थोड़ी देर के लिए वन रहे, बाकी टाइम के लिए जीरो हो जाए, तो वहां पे आप किसका यूज कर सकते हो? मोनोस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर का। मान लो उसकी स्टेबल स्टेट है जीरो, आपने इनपुट लगा के जीरो से वन भेज दिया, अब वो थोड़ी देर बाद अपने आप जीरो पे आ जाएगा, जितनी देर बाद आएगा आपको उतनी देर की पल्स मिल गई। बात क्लियर हो गई? देखो मैं ड्रॉ करके भी दिखा देता हूं। यहां पे मैं कहना क्या चाह रहा हूं ना, देखो जैसे मान लो इसकी स्टेबल स्टेट है जीरो, आपको वन पे भेजना था तो आपने इनपुट लगाया, ये वन पे चला गया, लेकिन अब ये कुछ देर बाद अपने आप जीरो पे आ जाएगा। इसमें आपको कुछ मेहनत करने की जरूरत नहीं है। और कितनी देर के बाद ये जीरो पे आता है, that is called as pulse width. मान लो ये स्टेबल है और ये वाली स्टेट अनस्टेबल है, ठीक है। तो स्टेबल से अनस्टेबल जाने के लिए तो यहां पे आपको क्या देना पड़ेगा भाई? External input. और ये जो ड्यूरेशन बन के आएगा this will be called as your pulse width. अब क्लियर हो गया? अब क्लियर हो गया? तो आपको इनपुट देना पड़ेगा। अच्छा हाँ, यहां पे स्टेबल, अनस्टेबल से स्टेबल स्टेट अपने आप आ जाता है थोड़ी देर बाद, after a duration called as pulse width. अब आ स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर बेटा जिसकी दोनों ही दोनों, रोहित जस्ट मैंने एक एग्जांपल लिया है बेटा, अभी मैंने कौन सा बोला है कि आरसी सर्किट है, एक्सपोनेंशियल डीके होगा यानी, फिर देखो तुम सर्किट में घुस रहे हो, मैंने तो बोला ही नहीं है ऐसा, ठीक है भाई। चलो, और वैसे भी जो हम सर्किट्स पढ़ेंगे ना उनका आउटपुट एक्सपोनेंशियल नहीं होता, क्योंकि आउटपुट ओपैम्प से लेते हैं तो उसका आउटपुट वीसैट या माइनस वीसैट होता है। अमन पूछ रहे हैं सर पल्स विड्थ कैसे कंट्रोल होगी? अमन भाई थोड़ा रुकोगे, जब मोनोस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर पढ़ाऊंगा तो पल्स विड्थ भी कंट्रोल करनी सिखाऊंगा। अभी मैंने क्या बताया, अभी आप सिर्फ ये समझ रहे हो मल्टीवाइब्रेटर क्या है, कितनी तरह का होता है, क्या उसका नाम होता है, इसका सर्किट कैसा है, ये अभी आएगा, ठीक है। उसकी पल्स विड्थ डिराइव भी करेंगे, पल्स विड्थ को कंट्रोल कैसे करना है, ये सारी चर्चा होगी, बस थोड़ा सब्र रखने की जरूरत है।
अब क्या है भाई, astable multi vibrator. अब ये astable multi vibrator क्या है? जिसकी एक भी स्टेट स्टेबल ना हो, मतलब ये कहीं भी खुश नहीं है, ठीक है जी, ये कभी खुश रह ही नहीं सकता। अगर आउटपुट इसका वन है तो भी अनस्टेबल है, थोड़ी देर बाद जीरो पे चला जाएगा। आउटपुट जीरो है फिर भी बेचैन है, थोड़ी देर बाद वन पे आ जाएगा। तो ये जो है ना चक्कर ही काटता रहेगा वन और जीरो के बीच में, हाई और लो के बीच में, ये कहीं पे भी सेटल नहीं हो सकता। So such a multi vibrator is called as the astable multi vibrator. बेटा थाली का बैगन चक्कर नहीं काटता, थाली का बैगन जिसका पलड़ा भारी होता है उस तरफ जाता है। ये क्या है? ये कहीं भी खुश ना रहने वाला इंसान है जो कभी भी खुश नहीं रहता, तो इसको कुछ भी दे दोगे ना ये सेटिस्फाई होगा नहीं, तो ये लौट के आएगा दूसरी स्टेट में, ठीक है। तो यहां पे आप क्या बोलोगे, both the states are unstable, so multivibrator keeps oscillating between the two states after regular intervals। ठीक है, तो ऐसे मल्टीवाइब्रेटर का आउटपुट जो होता है, the output of such a multivibrator is a periodic wave. Periodic wave आ जाएगी ना। मैं ये नहीं कह रहा उसकी ड्यूटी साइकिल कितनी होगी, फिफ्टी परसेंट ही होगी या ज्यादा कम भी हो सकती है, बट आउटपुट पीरियोडिक होगा ये पक्का है। ठीक है, आउटपुट पीरियोडिक होगा ये पक्का है। बात क्लियर हो गई? ये क्लियर हुआ astable multivibrator. तो इसका फायदा क्या होता है, जैसे कहीं हमें स्क्वायर वेव की जरूरत है, जैसे क्लॉक सिग्नल का ही एग्जांपल ले लो, वहां स्क्वायर वेव चाहिए होता है, तो उसके लिए कैसा मल्टीवाइब्रेटर चाहिए? astable। कैसा चाहिए? astable। कौस्तव पूछ रहे हैं सर एनालॉग की प्रैक्टिस कहां से करें, सिर्फ स्टडी मटेरियल और पीवाईक्यू और इलेक्ट्रिकल से हो? भाई इलेक्ट्रिकल में एनालॉग चार या पांच नंबर का आता है, स्टडी मटेरियल और पीवाईक्यू मिला मिलू के हजार बारह सौ क्वेश्चन तो होंगे, और कितने लगाना चाहते हो भाई एनालॉग के लिए?
उतना ना तो उसका वेटेज है ना तुम्हारे पास तैयारी का उतना टाइम है कि दो हज़ार तीन हज़ार सवाल लगाए जाएं। तो ये जो कॉमन सब्जेक्ट्स होते हैं इसमें तो स्टडी मटेरियल और पीवाईक्यू मिला के इतने सवाल आप लोग के पास अवेलेबल होते हैं कि कॉमन सब्जेक्ट में तो सोचने की ज़रूरत ही नहीं पड़नी चाहिए। और तुम में से मैक्सिमम लोग प्रैक्टिस वैक्टिस तो करते हो नहीं, करते होते तो कोई दिक्कत ही नहीं आती कभी तैयारी के अंदर। तुम लोग को थ्योरी में मज़ा आता है, प्रैक्टिस करते नहीं, और तुम्हें क्वेश्चन चाहिए कि दो हज़ार ढाई हज़ार सवाल मिल जाएं। अरे जब लगाना ही नहीं है तो करोगे क्या दो ढाई हज़ार सवाल का। चलो अब हम मल्टी वाइब्रेटर्स की स्टडी स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले मैं जो लूंगा that will be a bistable multi vibrator, जिसका नाम होता है श्मिट ट्रिगर। क्या नाम होता है? Schmitt trigger. अब देखो श्मिट ट्रिगर दो तरह का होता है, इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग। इन्वर्टिंग का मतलब होता है कि जो इनपुट दिया गया है ना, that is given to the inverting terminal. और यहां पे आपने क्या लगाया बेटा? Positive feedback. क्या लगाए हो? अब देख लो भाई, रोहित कई दिन से तरस रहे थे एकदम जलबिन मछली की तरह कि पॉजिटिव फीडबैक देखना है। ये आ गया पॉजिटिव फीडबैक। तो इन्वर्टिंग श्मिट ट्रिगर का मतलब होता है that V in is connected at inverting terminal. अब देखो ऐसी सिचुएशन में बेटा आपको ये तो पता ही है ओपैम्प का लीनियर रीजन बहुत छोटा होता है, करेक्ट? ये सभी लोग जानते हैं ओपैम्प का जो लीनियर रीजन होता है कैरेक्टरिस्टिक का बहुत छोटा होता है। अब बेटा अगर आपने पॉजिटिव फीडबैक लगा दिया तो एकदम छोटा हो जाता है लीनियर रीजन, और फिर यहां पे जो आपका आउटपुट होता है ना वो या तो प्लस we set होता है या तो माइनस we set होता है, यानी output always remains in the saturation because the linear region is very very small. ठीक है, तो मैं बोल रहा हूं with positive feedback, with positive feedback the linear region, the linear region of op-amp characteristics, of op-amp characteristics becomes very narrow and hence and hence output always saturates. तो आउटपुट V sat या माइनस V sat ही आ सकता है, ठीक है। तो पॉजिटिव फीडबैक के केस में आउटपुट का फंडा क्या होता है, देखिएगा कि अगर पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज नेगेटिव टर्मिनल से ज्यादा हुआ तो V naught will be plus V sat, और अगर पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज नेगेटिव से कम हुआ तो V naught will be minus V sat. यही फंडा चलेगा, ठीक है भाई रोहित। इसीलिए मैं बोल रहा था एक्सपोनेंशियली डीके नहीं करता, या तो V sat या तो माइनस V sat exponentially नहीं जाता। यहां दो ही लेवल पॉसिबल है, बीच का कोई वैल्यू पॉसिबल नहीं है। अब सर इस सर्किट का एनालिसिस कैसे करें, मुझे बताओ। ये फंडामेंटल क्लियर है? फिर मैं सर्किट के एनालिसिस पे आऊं अगर फंडामेंटल क्लियर है। और आपको यहां पे क्या सोचना है, आपको यहां पे एनालिसिस समझना है बेटा, रटना कुछ भी नहीं है, ध्यान रहे, रटना आपको एकदम भी नहीं है, आपको तरीका समझना है। अब देखो मैं क्या करता हूं, मुझे नेगेटिव टर्मिनल का वोल्टेज तो दिख रहा है सीधे सीधे वी इन है, मैं पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज निकालना चाहता हूं। उसके लिए मैं क्या कहता हूं कि भैया देखिए यहां पे है जीरो एम्पियर करंट, ठीक है, ओप एम्प का इनपुट करंट, जिस कारण से आर वन और are to है सीरीज में, है ना, जिस कारण से आपके आर वन और are to है सीरीज में। अब आप यहां पे क्या कह सकते हैं कि इन्वर्टिंग टर्मिनल का वोल्टेज we इन है और नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल का वोल्टेज है, वोल्टेज डिवीजन से निकाल दो, R two by R one plus R two V naught. अब एक चीज सुनना मेरी बात, जब इनपुट पे वोल्टेज we not से जाके लगता है आप उसको फीडबैक कहते हो, तो ये V positive एक तरह से फीडबैक वोल्टेज हुआ, करेक्ट, क्योंकि ये वापस इनपुट में जा रहा है ना आउटपुट से। तो जो फीडबैक वोल्टेज होता है क्या आप उसको बीटा we not नहीं लिख सकते हो? आप उसको बीटा we not नहीं लिख सकते हो। ये मैंने फीडबैक एम्पलीफायर में बीटा बताया था ना, beta is the feedback factor. क्या है बीटा? फीडबैक फैक्टर, जो कि इस सर्किट के लिए कितना है, R two by R one plus R two. ये क्लियर हुआ? This is your feedback factor.
अब मैं यहां पे क्या कहता हूं बेटा कि ना अगर आपको श्मिट ट्रिगर का एनालिसिस करना है तो आप ना आउटपुट की दोनों स्टेट्स लेके चलो, जैसे केस वन लेके चलो, क्योंकि आपका बाई स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर है ना, तो दोनों स्टेट स्टेबल है। Case one, V naught equal to V sat, ऐसे बारी बारी से दोनों केस एनालाइज करेंगे, V naught equal to V sat. अब इससे देखो नेगेटिव टर्मिनल का वोल्टेज तो वी इन ही है और पॉजिटिव टर्मिनल का हो जाएगा बीटा we sat, correct. आप बोलोगे अगर beta V sat V in से बड़ा हुआ, बीटा we sat अगर वी इन से बड़ा हुआ, यानी पॉजिटिव टर्मिनल की वोल्टेज अगर नेगेटिव से ज्यादा हुई, तो आप क्या बोल दोगे यहां पे, V naught remains at V sat, यानी अपनी स्टेबल स्टेट में आराम से पड़ा है, कोई टेंशन नहीं है। इसकी दोनों स्टेट स्टेबल है ना, तो उसमें पड़ा रहेगा, निकलेगा ही नहीं, ठीक है। आपने माना we sat है ना और we sat ही आ रहा है, तो यानी we not उसी स्टेट पे टिका रहेगा, उसको चेंज नहीं करेगा। लेकिन मेरे भाई अगर कंडीशन उल्टी हो जाती, अगर V in beta V sat से बड़ा हो जाता तब, अगर इनपुट वोल्टेज यानी इन्वर्टिंग टर्मिनल का वोल्टेज नॉन इन्वर्टिंग से बड़ा हो जाता तब, अगर इन्वर्टिंग का ज्यादा है तो we not आना चाहिए माइनस we sat. तो मैं डायरेक्टली ये नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा कि we not switches from, क्योंकि पहले तो we sat मान के चले हो ना, V naught switches from plus V sat to minus V sat, तो यहां पे स्विचिंग आ गई, यानी बीटा we sat से ज्यादा इनपुट लगाया, जब आउटपुट we sat था तो स्विच करके आ जाएगा माइनस we sat पे। समझ आया? अब देखो ये तो केस वन मैंने एनालाइज करके दिखा दिया, अब केस टू आप लोग करिए मेरे साथ साथ। केस टू में आप क्या बोलेंगे कि we not है माइनस we sat, ठीक है। अगर we not है माइनस we sat तो आपको ये पता है कि नेगेटिव टर्मिनल का वोल्टेज तो वी इन है और पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज क्या हो जाएगा, माइनस बीटा we sat. कितना हो जाएगा, माइनस बीटा we sat, ठीक है। अब फिर से वैसे ही करेंगे, देखो अगर V in बड़ा हुआ माइनस बीटा we set से, यानी इन्वर्टिंग टर्मिनल का वोल्टेज ज्यादा है। अगर इन्वर्टिंग का ज्यादा है तो we not आना चाहिए माइनस we set, पहले भी माइनस we set ही लेके चले हो, तो V naught remains at minus V sat, ठीक है। और अगर वी इन छोटा हो गया, अगर इन्वर्टिंग टर्मिनल का वोल्टेज छोटा हो गया, तब आपका we not आना चाहिए बेटा प्लस we set, तो हम बोल देते हैं V naught switches from minus V sat to plus V sat. तो एक चीज समझिएगा, इनपुट के लिए जो थ्रेशोल्ड बन रहा है ना वो बीटा we set और माइनस बीटा we set बन रहा है। वी इन के लिए अगर आप थ्रेशोल्ड देखोगे, एक तो है बीटा we set और एक है माइनस बीटा we set, इनको कहते हैं ट्रिगरिंग पॉइंट। क्या बोलते हैं इनको? Triggering point. इन दोनों वैल्यू में से जो बड़ी वैल्यू होती है उसको कहते हैं अपर ट्रिगरिंग पॉइंट यू टी पी, और जो छोटी वैल्यू होती है that is called as the lower triggering point. ठीक है, तो ट्रिगरिंग पॉइंट, तो मैं यहां पे क्या बोल रहा हूं कि threshold voltage for V in to change the output state is called triggering point. ठीक है, तो हमें इसकी वैल्यू नहीं रटनी है, हमें बस क्या याद रखना है, वी इन के लिए थ्रेशोल्ड क्या है। तो जो हायर वैल्यू होती है उसको बोलते हैं अपर ट्रिगरिंग पॉइंट। कोई ऐसा मत सोचना अपर के लिए क्या लेना पड़ेगा क्या नहीं लेना पड़ेगा, दोनों वैल्यू निकाल लो। हायर वैल्यू को कहते हो U T P, upper triggering point. जो भी वैल्यू बड़ी आएगी ना वही अपर ट्रिगरिंग पॉइंट है। ऐसा नहीं कि we not को we set लेंगे तो यू टी पी मिलेगा और माइनस we set लेंगे तो एल टी पी मिलेगा, ऐसा नहीं। आप दोनों से वैल्यू निकाल लो, जो बड़ी है वही यू टी पी है और lower value is called as L T P, lower Triggering point. ठीक है भाई, ये बात क्लियर हो गई। दो चीजें हो गई, एक यूटीपी और एक एलटीपी, एक यूटीपी और एक एलटीपी। निर्मल भाई ये बताओ यहां पे थ्री फेज कहां से नजर आ गया तुमको? सेकंड क्या पूछ रहे हो? सेकंड केस में सेकंड पॉइंट देखो, अगर वी इन आपका माइनस बीटा we set से कम हुआ स्वाति, यानी इन्वर्टिंग टर्मिनल का वोल्टेज नॉन इन्वर्टिंग से कम है, या ये कह लो नॉन इन्वर्टिंग का ज्यादा है। अगर नॉन इन्वर्टिंग का ज्यादा है तो we not we set आना चाहिए ना। आप लेके कितना चले हो माइनस we set, आना कितना चाहिए we set, तो यानी आप स्विच कर रहे हो माइनस we set से we set पे। समझ आया? लेके कितना चले हो वो हेडिंग में लिखा है। चल अब ये देखो, आउटपुट पे आपको दो वैल्यूज मिल रही हैं, we set और माइनस we set, और इनपुट के थ्रेशोल्ड है बीटा we set और माइनस बीटा we set. इस अनुसार ना इसकी ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक बनती है। देखो ये इंपॉर्टेंट है श्मिट ट्रिगर की ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक समझना, ठीक है। ये देखो मैंने क्या किया है ना, मैंने यहां पे थ्रेशोल्ड्स बनाए हैं। वी इन के जो थ्रेशोल्ड्स हैं और जो आउटपुट के लिमिट्स हैं। अब जरा समझना ये ग्राफ ड्रॉ कैसे करते हैं, ठीक है। अब ये समझिएगा, जब we not की वैल्यू we set है, जब we not की वैल्यू we set है, अगर आपका इनपुट बीटा we set से नीचे रहा तो we not we set ही रहेगा। अगर आपका इनपुट बीटा we set से नीचे रहा तो we not we set पे ही रहेगा। देखिएगा, आपने इनपुट लिया, सॉरी आउटपुट लिया we set, आप क्या बोल रहे हो कि जब तक इनपुट बीटा we set से कम है ठीक है, जब तक आपका इनपुट बीटा we sat से कम है, कहीं से कहीं तक भी ले लो, बट बीटा we sat से कम है, तो आपका आउटपुट we sat पे ही रहेगा। ये बात समझ में आई? आप इनपुट को बढ़ाते जा रहे हो, लेकिन जब तक आप we beta we sat से कम पे हो तब तक आपका आउटपुट we sat रहेगा। अब जैसे ही बेटा आप बीटा we sat से ऊपर जाने की कोशिश करते हो, इनपुट जैसे ही बीटा we sat से आगे जाने की कोशिश करता है, आउटपुट तुरंत प्लस से माइनस we sat आ जाता है। इनपुट जैसे ही बीटा we sat से आगे जाने की कोशिश करेगा, आउटपुट तुरंत स्विच होके आ जाएगा माइनस we sat. ये बात समझ में आ गई? ये स्विच हो गया। अब जब आप माइनस we sat पे आ गए तो आप कह रहे हो जब तक input minus beta V sat के आगे है, माइनस बीटा we sat के आगे है, तब तक आउटपुट माइनस we sat ही रहेगा। जब तक input minus beta V sat के आगे है तब तक आउटपुट माइनस we sat रहेगा। यानी जब तक माइनस बीटा we sat के आगे है तब तक इसी पे रहोगे। और जैसे ही मेरे बच्चों आप माइनस बीटा we sat से पीछे जाने की कोशिश करोगे, माइनस बीटा we sat से पीछे जाने की कोशिश करोगे, तुरंत आउटपुट माइनस से प्लस पे जंप कर जाएगा। ठीक है, जैसे ही आप माइनस बीटा we sat से जाने के ऊपर कोशिश करते हो तो ये तुरंत जंप कर जाता है। ठीक है, इस टाइप से ये बात क्लियर हो गई। तो ये इसका ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक होता है। क्लियर है? जब जब आप बीटा we sat से आगे जाने की कोशिश करते हो आउटपुट प्लस से माइनस आता है, माइनस बीटा से पीछे जाने की कोशिश करते हो तो माइनस से प्लस जाता है। तो ये क्लॉकवाइज ग्राफ बन गया। ठीक है जी। अब यहां पे आप देखिए, अगर मेरे को वेवफॉर्म बनानी है, मान लो मैंने इनपुट एक साइनोसोइडल वेव ले लिया, मैं वेवफॉर्म भी बना के दिखाता हूं आपको। मान लो इनपुट आपने एक साइनोसोइडल वेव ले ली, देखो मैंने इनपुट ले लिया साइनोसोइडल भाई, ठीक है, ये इनपुट ले लिया। अब इनपुट का कंपैरिजन किससे करना है? इनपुट का कंपैरिजन बीटा we sat और माइनस बीटा we sat से करना है। इनपुट का comparison V sat, beta V sat और माइनस बीटा we sat से करना है। जैसे मान लो ये बीटा we sat हो गया और ये ना आपका माइनस बीटा we sat हो गया। ये देखो, अब हमने क्या बोला बेटा कि जब इनपुट बीटा we sat के ऊपर निकले, ये जो इनपुट है ये थ्रेशोल्ड है पिंक वाली लाइन बीटा we sat और माइनस बीटा we sat, तो जब कभी इनपुट बीटा we sat के ऊपर निकलेगा तब तब आपका आउटपुट we sat से जाएगा माइनस we sat. कहां जाएगा? तब तब आपका आउटपुट we sat से माइनस we sat. तो देखो मैंने यहां पे ना लाइन बना लेता हूं, ये we sat की लाइन हो गई जिसको ट्रेस करना है, और ये हो गई माइनस we sat की लाइन। तो देखो जब इनपुट पिंक वाली लाइन के ऊपर गया तो आउटपुट क्या आना चाहिए? तब आउटपुट आना चाहिए we sat से माइनस we sat, ठीक है। और फिर जब माइनस बीटा we sat के नीचे गया तब स्विच करके जाना चाहिए प्लस we sat, ठीक है, तब स्विच करके जाना चाहिए प्लस we sat. अब फिर से बीटा we sat के ऊपर गया तब स्विच करके जाना चाहिए माइनस we sat. फिर माइनस बीटा we sat के नीचे जब जाएगा ठीक है, हाँ एक मिनट, हमने क्या किया, हमने इसको भेजा माइनस बीटा we set के नीचे जब जाएगा, ओ हो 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 हमारा ये गलत हो गया, ठीक है, हाँ तो देखो बीटा we set के ऊपर जाते ही प्लस we set और माइनस we set के माइनस बीटा we set के नीचे जाते ही प्लस we set. अब फिर बीटा we set के ऊपर जाते ही फिर से माइनस we set, अब फिर से माइनस बीटा we set के नीचे जाते ही प्लस we set. ठीक है, तो इस टाइप का आपका आउटपुट बनेगा। ये स्क्वायर वेव टाइप से बन जाएगा ना, we set और माइनस we set. अब एक बच्चा पूछ रहा है कि सर नॉइज मार्जिन क्या होगा। नॉइज मार्जिन बेटा इसी को कहते हैं, that is U T P minus L T P, क्योंकि इसके बीच का अगर आप कोई भी सिग्नल लगाओगे तो आपका आउटपुट चेंज नहीं होगा। इसको हिस्टेरेसिस वोल्टेज भी बोलते हैं, और क्या बोलते हैं इसको, hysteresis voltage, also called as hysteresis width. ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। इसको हिस्टेरेसिस विड्थ भी बोला जाता है, यूटीपी माइनस एलटीपी को। ये क्लियर हुआ ना ग्राफ। जब जब आपका इनपुट बीटा वीसैट के ऊपर जाता है तब तब आपका आउटपुट वीसैट से ट्रैवल करके जाता है माइनस वीसैट पे, और जब आपका input beta V minus beta V sat से नीचे आता है तब आपका आउटपुट माइनस वीसैट से जाता है प्लस वीसैट पे। बस इतना सा लॉजिक है। हम्म बेटा ये एनालॉग की लास्ट क्लास ही चल रही है गेट के सिलेबस की। सौम्या बेटा डीएलडी क्लास नहीं है, ये एनालॉग का क्लास है for electrical E C instrumentation. Digital logic का ना एक चैनल है अनकोड कंप्यूटर साइंस, उस पर मैंने कंप्यूटर साइंस का पूरा डीएलडी ले रखा है। अरे बताया तो यूटीपी माइनस एलटीपी कर देना भाई, और क्या करना है। अगर वैसे निकालना चाहते हो नॉइज मार्जिन, अगर वैसे निकालना चाहते हो ना एन एम एच, तो ये होता है V O H minus V I H, V sat minus beta V sat. अगर ऐसे निकालना चाहते हो जो डिजिटल का डेफिनेशन है, तो ऐसे भी निकाल सकते हो, ठीक है, इस टाइप से निकाल लो भाई। चलो ये बात क्लियर हो गई। अब आते हैं भाई इस सर्किट पे। इस सर्किट में देखो इसने चेंज क्या कर दिया है ना, एक we are भी लगा दिया है। क्या लगा दिया है? रेफरेंस वोल्टेज लगा दिया है, ठीक है, रेफरेंस वोल्टेज लगा दिया है यहां पे। तो आप लोग बेटा इसका एनालिसिस करो। आप क्या कीजिए ना, सबसे पहले ये पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज निकाल दो, V plus. आप क्या करो, सबसे पहले ना ये V plus निकाल लो। चलो आ, कांतिलाल बेटा, ये तो पहले ही ढांडे सर ने बता रखा था ना कि वीडियो आपका प्रीमियर जब होगा जब ही आपको देखना है, उसके बाद प्राइवेट हो जाएगा। ऐसा तो कभी प्रॉमिस ही नहीं था कि हमेशा वीडियो पब्लिक रहेगा। <clears throat> और इस चैनल पे जो कंट्रोल सिस्टम है वो पब्लिक था, पब्लिक है, पब्लिक रहेगा। चलो जरा निकालो पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज भाई। एनालिसिस का तरीका समझ आया ना, कैसे श्मिट ट्रिगर को एनालाइज करते हैं भाई, मेथड क्लियर हुआ अच्छे से? तो देखिए पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज सुपर पोजीशन से निकालेंगे, जैसे डुअल सप्लाई बायस निकालते थे, V naught R two by R one plus R two plus reference voltage into R one by, एक बार we not को ग्राउंड कर लेते थे, एक बार we are को, और फिर दूसरे वोल्टेज से लगा देते थे वोल्टेज डिवीजन। ध्रुवा बेटा अगर मेरा सेंटेंस सुना हो, गेट के सिलेबस का ये लास्ट लेक्चर है। अच्छा एक चीज बताओ ध्रुवा, लेक्चर शुरू से फॉलो कर रहे हो कि अब तक फॉलो ही नहीं किए हो? क्योंकि जितने भी बच्चे रेगुलरली मेरे साथ हैं उनको तो पता है सिलेबस कहाँ तक हो गया है और क्या होने वाला है आगे, ये भी जानते हैं वो लोग। चलो ऐसे लिख देते हैं आप लोग के लिए, ठीक है भाई। अब मैंने तरीका क्या बताया था कि एक बार we not को we sat मानो और एक बार माइनस we sat मानो, तो जैसा मैंने लिखा था वैसे ही पूरा पूरा लिखो। जैसे ये दो केस बनाए थे ना यहाँ पे, ये जो दो केस बनाए थे ऐसे बनाओ, चलो फटाफट, समझ गए हो ना अब तो तुम लोग। Case one, V naught equal to plus V sat. अब पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज कितना हो गया, ठीक है, ये हो गया। इसको ऐसे कह दो ना, तो बीटा we set में एक वैल्यू ऐड हो गई, ऐसे बोल दो, है ना। बीटा की वैल्यू मैं क्या मान रहा हूं, R two by R one plus R two, और इन्वर्टिंग टर्मिनल का वोल्टेज है वी इन। ठीक है जी। अब आप कंपैरिजन करेंगे, अब आप कंपैरिजन करेंगे पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल वोल्टेजेस का। अगर पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज नेगेटिव से बड़ा हुआ, यानी B V in V in less than beta V sat plus V R R one by R one plus R two, तो V naught remains at plus V sat. और अगर इन्वर्टिंग टर्मिनल का बड़ा हुआ भाई, यानी वी इन अगर आपका बड़ा हुआ, तो आप देख रहे हो आप यूटीपी चेंज हो गया ना, जो पहले बीटा we set हुआ करता था अब उसमें एक टर्म ऐड होके आ रही है। तो यहां पे क्या होगा, अगर इन्वर्टिंग टर्मिनल का वोल्टेज बड़ा हुआ तो V naught switches from plus V sat to minus V sat. ठीक है, we not switch कर जाएगा भाई। अब ऐसे केस टू ले लो, V naught equal to minus V sat. अब लॉजिक क्लियर हो रहा है किसी भी क्वेश्चन में श्मिट ट्रिगर का कैसे यूज करना है। अब V naught equal to minus V sat अगर लोगे तो पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज हो जाएगा माइनस बीटा we set. ये वाली टर्म तो प्लस में ही रहेगी, इस पे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा ना we set और माइनस we set लेने का।
अब अगर आप बोलोगे कि नेगेटिव टर्मिनल का वोल्टेज बड़ा है पॉजिटिव टर्मिनल से, यानी V in is greater than minus beta V sat plus V R R one by R one plus R two. अगर इन्वर्टिंग टर्मिनल का बड़ा है भाई तो V naught remains at minus V sat. और बंधु अगर इन्वर्टिंग टर्मिनल का वोल्टेज छोटा है, ठीक है, वैसे एग्जाम में तुमको इतना सिस्टमैटिकली लिखने की जरूरत नहीं है, तुमको ये चीज बस सोचनी है, ठीक है, और ऑप्शन से वेरीफाई कर लेना है अगर ग्राफ दे भी रखा हो ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक का। ये तो मैं तुम्हें लिख के इसलिए दिखा रहा हूं ताकि तुम कभी भी रिवाइज करो तो तुम समझ पाओ पूरा एंड टू एंड। तो ऐसी सिचुएशन में V naught switches from minus V sat to plus V sat, ठीक है जी, minus V sat to plus V sat. ये क्लियर हुआ? यानी बेटा इस बार चेंज क्या हो गया आपका, यानी कि इस बार आपका चेंज पता है क्या हो गया, इस बार जो आपका यूटीपी आएगा ना वो सिर्फ बीटा we set नहीं आ रहा है, मैं आपको बताता हूं। इस बार जो आपका यूटीपी आ रहा है that is beta V sat plus V R R one by R one plus R two, और जो आपका एलटीपी आ रहा है वो ये आ रहा है। यानी यूटीपी और एलटीपी दोनों राइट शिफ्ट हो गए हैं बेटा एक पर्टिकुलर वोल्टेज से। तो हम लोग क्या बोल रहे हैं, both U T P and L T P are right shifted by V R R one plus R two into R one. But अगर हिस्टेरेसिस विड्थ देखोगे बेटा, अगर हिस्टेरेसिस कर्व का विड्थ देखोगे तो वो तो अब भी यही आएगा यूटीपी माइनस एलटीपी, क्योंकि उसमें वीआर वाला टर्म कट जाएगा, it will remain the same two beta V sat. ठीक है, यहां पे भी ना नॉइज मार्जिन डिजिटल वाला ही रख लो, ठीक है। नॉइज मार्जिन का डेफिनेशन यही रख लो, output high minus input high. ये बात क्लियर है? हा? क्या कर रहे हो भाई उत्कर्ष? हाँ, तो हिस्टेरेसिस विड्थ में कोई चेंज नहीं आया, लेकिन आपका जो है ना पूरा का पूरा ग्राफ जो है वो राइट शिफ्ट हो गया। आपका जो पूरा का पूरा ग्राफ है ना वो ऐसे राइट शिफ्ट हो गया। तो देखो मैंने ग्राफ में राइट शिफ्ट दिखाने के लिए क्या किया ना, मैंने कर्सर को ही या फिर ग्राफ का जो एरो है, वाई एक्सिस है, उसको लेफ्ट शिफ्ट कर दिया। अब यहां पे कितना है, ये है minus beta V sat plus V R R one by R one plus R two. तो एक तरह से पूरा का पूरा ग्राफ जो है राइट शिफ्ट हो गया है। ठीक है भाई, क्लियर हो गया? ये बात क्लियर हो गई? क्या हुआ, पूरा का पूरा ग्राफ राइट शिफ्ट हो गया, यानी कि using reference voltage shifts hysteresis curve, इसको हिस्टेरेसिस कर्व भी कह सकते हो, hysteresis curve horizontally with no change, with no change in height और width। ना तो ग्राफ की हाइट बदली और ना ही ग्राफ की विड्थ बदली। ठीक है भाई, तो हाइट और विड्थ नहीं बदलती है, सिर्फ रेफरेंस वोल्टेज से ग्राफ शिफ्ट हो जाता है। मुझे बताओ अगर यहां तक किसी को कोई डाउट है, फिर मैं अगले सर्किट पे चलूंगा अगर यहां तक क्लियर है। क्लियर है भाई अच्छे से बोलो, चलें फिर आगे। अब अगला है नॉन इन्वर्टिंग श्मिट ट्रिगर। इसका मतलब क्या है भाई? इसका मतलब है V in is applied at non inverting terminal.
ठीक है, बेसिक से करेंगे। फिर से पहले पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज निकालिए भाई, V plus. चलो फटाफट V plus निकालिए। Come on everybody, I need V plus. निकाला तो देखो वैसे ही डुअल सप्लाई बायस वाले तरीके से निकाल लो। पहले V in को ग्राउंड या पहले V not को ग्राउंड कर दो, V in R one by R one plus R two, V naught. अब देखो मैं चाहता हूं ना V in का कोएफिशिएंट वन रहे, तो मैं ये चीज बाहर निकाल लेता हूं। ऐसा क्यों सर? क्योंकि थ्रेशोल्ड तो V in में चाहिए ना, इसीलिए V in का कोएफिशिएंट वन कर लिया, तो यहां पे ये बच गया। ठीक है, ये बात क्लियर हुई इतनी। अब इन्वर्टिंग टर्मिनल का वोल्टेज क्या है भाई? इन्वर्टिंग टर्मिनल का वोल्टेज है जीरो, करेक्ट। इन्वर्टिंग टर्मिनल का वोल्टेज है जीरो। फिर से दो केस बनाने पड़ेंगे भाई, फिर से दो केस बनाने पड़ेंगे। चलो फटाफट बनाइए। एक बार केस वन में we not को we sat लीजिए और केस नंबर टू में we not को माइनस we sat लीजिए। चलो भाई कम ऑन एवरीबॉडी, चलो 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 फटाफट। अरे बीटा मत निकालो भाई, अभी मैं क्या बोल रहा हूं ध्यान से सुनो। केस बनाइए, आप चाहो तो इसको ऐसे लिख लो, अब की बार जो है ना बीटा ये बनेगा R two by R one. Sir क्यों? क्योंकि वी इन की इक्वेशन में देखो ना, ये वोल्टेज फीडबैक का काम कर रही है वी इन के साथ। वी इन में वोल्टेज कितनी मिक्स हो रही है, V naught R two by R one, तो beta will be R two by R one. चलो अब देखें दोनों cases. Case one, V naught is plus V sat. अब इससे आपके पॉजिटिव टर्मिनल के वोल्टेज का क्या होगा भाई, ये होगा ना, और इन्वर्टिंग टर्मिनल का वोल्टेज will be zero. अब मैं कहूंगा अगर पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज ग्रेटर देन जीरो आया तो V naught remains at V sat, correct, plus V sat पे ही रहेगा। और इसका मतलब क्या है, V in greater than minus beta V sat, ठीक है। और पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज अगर नेगेटिव आ गया, यानी इन्वर्टिंग टर्मिनल से कम आ गया, तो it switches from plus V sat to minus V sat, ठीक है। तब यहां पे इसका मतलब है V in less than minus beta V sat, ठीक है जी। यहां पे ये बात क्लियर हो गई। आपको पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल के वोल्टेजेस कंपेयर करने हैं, ये बात पे ध्यान दीजिएगा। मजा आ रहा है? अब लग रहा है श्मिट ट्रिगर तो बना ही लेंगे चाहे जो भी आ जाए। बोलो भाई, कॉन्फिडेंस आ रहा है श्मिट ट्रिगर के अंदर? क्योंकि मेथड एक ही है ना, यहां पे थोड़ी ना मेथड में कोई दिमाग लगाना है। अगर we not ले लिया जाए माइनस we sat, तो पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज हो जाएगा R one by R one plus R two, V in minus beta V sat.
ये हो जाएगा। ठीक है, अब यहां पे आप क्या कहते हो, नेगेटिव टर्मिनल तो ग्राउंडेड ही है, कि अगर पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज लेस देन जीरो रहा तो V naught remains at minus V sat. Less than zero रहने का मतलब है V in less than beta V sat. समझ रहे हो? तो ये बाहर वाला फैक्टर तो एक्चुअली इररेलेवेंट हो गया ना, R one by R one plus R two, क्योंकि इस वोल्टेज का कंपैरिजन ही हर बार जीरो से हो रहा है। और अगर पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज ग्रेटर देन जीरो आया तो V naught switches from minus V sat to plus V sat. ठीक है, ये हो जाएगा। अगर ऐसा हुआ इसका मतलब है V in greater than beta V sat. ठीक है जी। अब देखो भाई, अगर ट्रिगरिंग पॉइंट की बात करें तो मैंने आपको क्या बताया भाई कि जो वैल्यू हायर होती है ना उसको यू टी पी बोलते हैं, लोअर वाली को एल टी पी बोलते हैं। करेक्ट? हायर वाले को यू टी पी, लोअर वाले को एल टी पी। अब देखो वीन में दो थ्रेशोल्ड आ रहे हैं, एक तो beta V sat minus beta V sat और एक बीटा we set. बड़ा कौन? बीटा we set, तो उसको यू टी पी बोलोगे। यहां पे क्या होगा, U T P is beta V sat और L T P is minus beta V sat. ठीक है भाई, ये हो गया। तो हिस्टेरेसिस विड्थ क्या हो गई, U T P minus L T P यानी टू बीटा we set.
ठीक है भाई, टू बीटा we sat. अब यहां पे देखो चेंज क्या आता है। आपने बोला अगर V naught plus V sat है और V in minus beta V sat के नीचे गया तब ये प्लस से माइनस स्विच करेगा। अगर V in minus beta V sat के नीचे गया तब ये प्लस से माइनस स्विच करेगा। यानी कि एक तो ये एरो हटा दो, आपने ये बोला, हाँ जी, आपने ये बोला कि अगर इनपुट आपका माइनस बीटा we sat के नीचे गया तब ये स्विच करेगा, यानी ये तब तक we sat पे रहेगा जब तक input minus beta V sat से बड़ा है। ठीक है, तो इस बार जो प्लस से माइनस की स्विचिंग दिखेगी ना, वो माइनस बीटा we sat पे दिखेगी। ये देखो ना, इस बार आपने बोला जब तक V in minus beta V sat से बड़ा है तो we not we sat पे ही रहेगा, यानी वी इन जब माइनस बीटा we sat से बड़ा है तो V naught remains at V sat. जैसे ही इससे पीछे जाने की कोशिश करोगे तुरंत स्विच करेगा। फिर आपने देखो क्या बोला, फिर आपने बोला अगर V in beta V sat से छोटा है तो V naught minus V sat पे ही रहेगा। अगर बीटा we sat से छोटा है, बीटा we sat से छोटा माने बीटा we sat से अगर पीछे है, ठीक है, तो it will remain as it is. लेकिन बेटा अगर ये बीटा we sat से ऊपर जाने की कोशिश करेगा तुरंत आपका आउटपुट स्विच करेगा माइनस से प्लस। तो अगर ये बीटा we sat से आगे निकलने की कोशिश करेगा तो ये स्विचिंग आ गई माइनस से प्लस। यानी जो ग्राफ एंटी जो ग्राफ क्लॉकवाइज था अब वो ग्राफ बन गया एंटी क्लॉकवाइज, है ना। जस्ट क्या हुआ, traversal of hysteresis curve, hysteresis curve becomes clockwise, sorry anti clockwise from clockwise. तो इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग में कुछ नहीं है बेटा, बीटा का वैल्यू बदल गया, यहां बीटा हो गया R two by R one, वहां पे R two by R one plus R two था, यहां R two by R one हो गया, और आपके ग्राफ का ट्रेवर्सल चेंज हो गया। ग्राफ का ट्रेवर्सल चेंज होने से पता है वेवफॉर्म में क्या फर्क पड़ेगा, मैं आपको यह भी दिखाता हूं।
ठीक है, यहां पे क्या फर्क पड़ेगा इस बार आपका ये है कि वी इन अगर माइनस बीटा we sat से छोटा हुआ, ये कंडीशंस एक्सचेंज हो गई ना, वी इन अगर माइनस बीटा we sat से छोटा हुआ तब आपका आउटपुट जाएगा we sat से माइनस बी we sat, और बीटा we sat से अगर बड़ा हुआ तो माइनस से प्लस। देखो बीटा we sat पे जा रहा है माइनस से प्लस और माइनस बीटा we sat पे आ रहा है प्लस से माइनस। अब यहां पे क्या होगा ना बेटा, ये जो ग्राफ है ये ग्राफ रिवर्स हो जाएगा आपका, क्योंकि जो स्विचिंग थी स्विचिंग का क्राइटेरिया रिवर्स हो गया ना, और बीटा की वैल्यू चेंज हो गई। दो ही तो चीजें हुई हैं, स्विचिंग की कंडीशन रिवर्स हुई है और बीटा की वैल्यू बदली है। अब देखो पहले माइनस था, जैसे ही बीटा we sat के ऊपर गया तो माइनस से प्लस चला गया। अब फिर माइनस बीटा के नीचे जाएगा तुरंत प्लस से माइनस आना पड़ेगा, ठीक है। फिर बीटा से ऊपर जाएगा तो माइनस से प्लस आना पड़ेगा। तो ग्राफ का नेचर चेंज हो गया ना, एक तरह से आप ये कह सकते हो ग्राफ इन्वर्ट हो गया। जो भी आपका ग्राफ था वो नेगेटिव हो गया पहले के मुकाबले, लेकिन ग्राफ में तो क्या बन रही है, स्क्वायर वेव ही बन रही है ना भाई। समझ में आ गया? बस इतना चेंज हुआ, बीटा की वैल्यू बदल गई और ग्राफ का नेचर रिवर्स हो गया। मुझे बताओ सबको क्लियर हुआ? सबको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? जल्दी बोलो, क्लियर है अच्छे से? ठीक है ना। चलो एक लास्ट सर्किट और करा रहा हूं आज स्टेबल मोनोस्टेबल मल्टी वाइब्रेटर, फिर नेक्स्ट लेक्चर में कर लेंगे। मैं कोशिश करूंगा अगर कल भी क्लास ले पाऊं, कल वैसे मैं ऑफिस जा रहा हूं, I will try to take the class from there और I will try to wind this oscillators up. और ऐसा भी कर सकते हैं जैसे कल oscillator की क्लास में ट्रिपल फाइव टाइमर ऐड कर लें या फिर oscillator को अलग ही रखें। आप लोग बोलो, मल्टी वाइब्रेटर के साथ ट्रिपल फाइव टाइमर जोड़ के खत्म ही कर दें कल, या फिर पहले कल मैं मल्टी वाइब्रेटर करा दूं और बाद में ट्रिपल फाइव टाइमर कराऊं। V positive is minus three, V negative is minus five, तो पॉजिटिव वाला बड़ा है तो we set आएगा, अलग रखें, चलो ठीक है। अब देखो जरा एक एप्लीकेशन देख रहे हैं बेटा श्मिट ट्रिगर का, that is triangle wave generator. तो इतना जो पार्ट आपको नजर आ रहा है ये है आपका नॉन इन्वर्टिंग श्मिट ट्रिगर। क्या है ये? Non inverting Schmitt trigger. मुझे पता है मैं इससे क्या निकाल सकता हूं, एक स्क्वायर वेव। अच्छा, वैसे आपने ये देखा ना, श्मिट ट्रिगर के अंदर इनपुट लगाना पड़ा जब जब स्टेट बदलनी थी, वी इन के हिसाब से बदल रही है, ठीक है, वी इन के हिसाब से बदल रही है स्टेट, यानी बाई स्टेबल था ना। कभी भी स्टेट अगर चेंज करनी है तो we have to change the value of V in, ठीक है, we have to change the value of V in. अब ये इसके आगे अगर हमने स्क्वायर वेव से ट्रायंगल वेव बनानी है तो हमने क्या कर दिया, हमने इसके आगे एक इंटीग्रेटर लगा दिया। क्या कर दिया भाई, एक इंटीग्रेटर लगा दिया कि स्क्वायर वेव का इंटीग्रेशन होता है ट्रायंगल, ठीक है जी। अब ये जो वोल्टेज आपको दिख रही है ये है श्मिट ट्रिगर का output V, output of non inverting Schmitt trigger equal to V, ठीक है जी। इनपुट नहीं लगाना, यही तो ध्यान देना है। अब यहां पे ध्यान दीजिएगा क्या हुआ है, श्मिट ट्रिगर can generate, पहले समझो सर्किट को अच्छे से। Schmitt trigger can generate can generate square wave which integrator which integrator converts to triangle wave, ठीक है भाई, इंटीग्रेटर इसको ट्रायंगल में कन्वर्ट करता है। अब देखो ये जो इंटीग्रेटर का आउटपुट है ना, यही फीडबैक में जाके इनपुट बन रहा है। यहां पे इनपुट क्या है, नॉन इन्वर्टिंग श्मिट ट्रिगर में यहां पे इनपुट लगा था ना, तो यहां पे इनपुट जो है इंटीग्रेटर का आउटपुट है। इनपुट क्या है, इंटीग्रेटर का आउटपुट है। अब देखो सर्किट को अगर एग्जाम में आ गया तो कैसे एनालाइज करना है, बेसिक से करते हैं। हम बोलते हैं at t equal to zero आप कैपेसिटर को अनचार्ज्ड मान लीजिए। क्या कीजिए, आप कैपेसिटर को अनचार्ज मान लीजिए t equal to zero पे। अब कैपेसिटर को अनचार्ज मान लो और v का कुछ वैल्यू मान लो।
आप मान लो V equal to plus V sat, ठीक है, ऐसा मान लो, कुछ तो मानना पड़ेगा ना स्टार्टिंग में। अब यहां पे ये जो करंट I आएगा, ये I कितना आ जाएगा, देखो यहां तो जीरो आएगा, ये तो नेगेटिव फीडबैक वाला सर्किट है ना, इंटीग्रेटर, ये जीरो है, तो I will become V sat by R, और यही जो I है बेटा ये आगे जाएगा, तो V C क्या होगा, आप लिखोगे C D V C by D T, I की जगह मैंने ये डाल दिया, जीरो पे capacitor voltage zero, T time पे आप मान लो V C, ठीक है। अब यहां से V C कितना आ गया, V sat by R C into T. अब जो we not है बेटा, ये जो आपका इंटीग्रेटर का we not है, यहां पे आप लिख सकते हो V naught is minus V C, zero minus V C होगा ना, तो यहां से we not कितना आ गया, minus V sat into T by R C. अब ये देखो, ये जो नॉन इन्वर्टिंग श्मिट ट्रिगर है, नॉन इन्वर्टिंग श्मिट ट्रिगर के अंदर ध्यान दीजिएगा, जो नॉन इन्वर्टिंग, अगर मुझे पहले से इसकी वर्किंग नहीं भी पता है ना, नॉन इन्वर्टिंग की रटा हुआ तो मेरे को है नहीं, तो मैं बेसिक से ही कर लेता हूं कि जो मेरा नॉन इन्वर्टिंग श्मिट ट्रिगर है, इसमें मैं क्या करता हूं, पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज निकालता हूं, V into R R two by R one plus R two, और दूसरा इनपुट कौन लगा हुआ है, V naught, V naught R one by R one plus R two. V naught इसके लिए इनपुट का काम कर रहा है ना, तो आप यहां पे क्या कह दीजिए, यहां पे we not वाले कोएफिशिएंट को कॉमन निकाल लो, R one by R one plus R two V naught plus beta V. अभी देखो V को आपने क्या मान रखा है बेटा, V को आपने मान रखा है V sat. तो पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज कितना हो गया, R one by R one plus R two V naught plus beta V sat. तो मैं कहता हूं जैसे ही ये जैसे ही ये नेगेटिव जाएगा तुरंत V switch हो जाएगा माइनस we sat पे, ठीक है, तुरंत स्विच हो जाएगा ना माइनस we sat पे। ये बात क्लियर हुई। अब ये नेगेटिव कब जाएगा, V naught less than minus beta V sat. V naught तो अभी आपने निकाला है ना, minus V sat T by R C less than minus beta V sat, तो T greater than beta R C. यानी बीटा आरसी पे जाके आउटपुट अपने आप स्विच कर जाएगा मेरे बच्चों, कितने पे आउटपुट स्विच कर जाएगा, वी सैट से माइनस we sat पे। करेक्ट हो गई बात? इतनी बात समझ में आई सबको? जल्दी बताओ मुझको, जल्दी बोलो भाई, इतनी बात क्लियर हो गई अच्छे से? फटाफट बोल दो यार कि बीटा आरसी पे जाके आउटपुट स्विच कर जाएगा we sat से माइनस we sat पे। ठीक है भाई अमन, कोई इनपुट देने की जरूरत तो नहीं पड़ी, इंटीग्रेटर का आउटपुट खुद ही इनपुट का काम कर गया। नाउ आपका V हो गया minus V sat, V naught, capacitor voltage कितना हो गया होगा भाई बताओ, कैपेसिटर वोल्टेज बीटा आरसी पे, कैपेसिटर वोल्टेज कितना हो गया होगा, बीटा we sat. ठीक है, अब देखिए, अब आई कितना हो जाएगा, minus V sat by R C. अब आप क्या कहेंगे, integration D V C minus V sat by R C D T. ठीक है, अब आप बीटा आरसी को जो है ना टी वन कह दो, टी वन पे वीसी है बीटा we sat. अब कैपेसिटर में इनिशियल वोल्टेज है ना भाई, ऐसा तो नहीं कह सकते कि कैपेसिटर में इनिशियल वोल्टेज नहीं है।
minus V sat T minus T one by R C. तो we not कितना है, minus V C plus V sat by R C T minus T one, ये हो गया। अब भाई जब आपका जब आपने V को माइनस we set ले रखा है, जब आपका V है माइनस we set, तो पॉजिटिव टर्मिनल का वोल्टेज कितना है, अभी आपने निकाला था ना वोल्टेज डिवीजन से, V naught plus beta sorry plus beta V R one by R one plus R two V naught minus beta V sat. अब मैं क्या कहता हूं कि नेगेटिव टर्मिनल का वोल्टेज तो जीरो ही है, तो जैसे ही V positive greater than zero जाएगा, V switches, V फिर स्विच कर जाएगा from minus V sat to V sat. तो उसके लिए कंडीशन क्या होगी बेटा, उसके लिए कंडीशन ये होगी कि V naught must be greater than beta V sat. अब we not आपने कितना लिखा है, V sat by R C, मैं इसको टी टू कहता हूं, T two minus T one minus beta V sat is greater than beta V sat. तो we sat cut जाएगा, तो T two minus T one is two beta R C. ठीक है, तो बेसिकली इस बार ड्यूरेशन कितना आया भाई, टू बीटा आर सी। और यहां पे जाके आपका कैपेसिटर का जो वोल्टेज होगा ना, कैपेसिटर का जो वोल्टेज होगा वो माइनस बीटा we set हो जाएगा। पहले कैपेसिटर शुरू कहां से हुआ था, बीटा we set, अब कितना पहुंच गया, माइनस बीटा we set. तो मैं आपको दिखाता हूं यहां पे हो क्या रहा है, समझिएगा। We not जो है माइनस वी सी है ना आपका, तो मैं दो ग्राफ बनाना चाहता हूं, एक तो वी सी का, या एक काम करते हैं एक वी सी का ग्राफ बनाते हैं, आ, एक मिनट, वी सी we और एक बना लेते हैं वी का। चलो ये है वी सी, we not और वी। ठीक है, मैं आपको यहां पे तीन ग्राफ दिखाना चाहता हूं।
We not तो जो है माइनस वी सी है ना सिंपल, और V plus और माइनस we set के बीच में झूल रहा है। चलो चलो ठीक है भाई। अब सबसे पहले वीसी को आपने इनिशियली क्या माना था बेटा? जीरो माना था, और वो लीनियरली चार्ज हुआ था कहां तक? बीटा वीसैट तक। कहां तक चार्ज हुआ था? बीटा वीसैट तक। तुरंत we switch कर गया था वीसैट से माइनस वीसैट। तो आपने इनिशियली we को माना था प्लस वीसैट, इनिशियली आपने वी को माना था प्लस वीसैट, और ये वोल्टेज हमारी लीनियर चार्ज हुई थी बीटा वीसैट तक, ठीक है। तो देखो ये वोल्टेज बीटा वीसैट तक चार्ज हुई थी और तब तक आपका V चला था वीसैट पे, और ये जो है आपका we not वो तो माइनस वीसी था, माइनस वीसी था तो वैसे जा रहा था, जैसे जैसे ये ऊपर पॉजिटिव में बढ़ रहा था we not negative में बढ़ रहा था। अब तुरंत आपका आउटपुट स्विच हो गया बेटा माइनस वीसैट पे, है ना, श्मिट ट्रिगर का आउटपुट, और कैपेसिटर आपका चार्ज होने लग गया V sat beta V sat से माइनस बीटा वीसैट पे। जैसे ही ये माइनस बीटा वीसैट पे पहुंचा तुरंत आपके आउटपुट ने फिर से छलांग मारी। कहां पे मारी छलांग? आउटपुट ने तुरंत फिर से छलांग मारी बेटा माइनस वीसैट से प्लस वीसैट की। तो देख रहे हो यहां पे V वाले टर्मिनल पे अगर देखोगे ऐसे स्क्वायर वेव मिल रही है और कैपेसिटर पे मिल रही है ट्रायंगल। जब कैपेसिटर की वोल्टेज प्लस से माइनस आ रही थी तो we not minus से प्लस जा रहा था। अब फिर से क्या होगा? फिर से देखो कैपेसिटर चार्ज होगा माइनस बीटा वीसैट से प्लस बीटा वीसैट, और इस दौरान आपका ये जो आउटपुट है ना ये आपका आएगा plus V sat. तो वी वाले टर्मिनल पे स्क्वायर वेव मिल गई और we not वाले पे मिल गई ट्रायंगल। अब देखो ये वाला ड्यूरेशन आया था आपका टू बीटा आरसी, और ये ड्यूरेशन कायदे से क्या होना चाहिए, this should be T by two, half of the time period of the wave. और ये वेव की जो एम्पलीट्यूड आ रही है ना, ये आ रही है बीटा we sat और माइनस बीटा we sat. तो हम बोल रहे हैं T by two is two beta R C, तो T equal to four beta R C, four R two by R two R C by R one. तो फ्रीक्वेंसी कितनी हो गई, वन अपॉन टाइम पीरियड। ये क्लियर हुआ? बोलो। तो देखो आप फ्रीक्वेंसी कंट्रोल कर सकते हो आरसी की मदद से। ये क्लियर हो गए भाई ग्राफ? बताओ फटाफट से कैसे यहां पे काम चल रहा है। यहां पे जो फाइनल आउटपुट आ रहा है ना, उसी को हमने वापस श्मिट ट्रिगर में इनपुट बना के फीड किया है, ठीक है। अब इसके बाद देखो अपने दो सर्किट बचते हैं, astable multivibrator, monostable. वो मैं कल करा दूंगा, कल एक और सेशन क्रिएट करा के आप लोग के लिए, और कल हम लोग इसके मल्टीवाइब्रेटर के क्वेश्चन भी देख लेंगे, ठीक है। फिर परसों असाइनमेंट डिस्कस करके परसों आपका गेट का गेम ओवर हो जाएगा, गेट आप लोगों का पूरा हो जाएगा। और फिर आप लोग अगर बोलोगे तो मैं आप लोगों को ट्रिपल फाइव टाइमर और इसके अलावा पावर एम्पलीफायर करा दूंगा। सेकंड ग्राफ बेटा वीसी का नेगेटिव है बस, क्योंकि we not जो है माइनस वीसी आया ना राहुल, तो जो भी वीसी का ग्राफ बन रहा है उसका इन्वर्टेड बन रहा है। ये पॉजिटिव में बढ़ रहा है, ये नेगेटिव में, प्लस से माइनस जा रहा है, ये माइनस से प्लस, ये माइनस से प्लस, तो ये प्लस से माइनस। We not जो है माइनस वीसी है, देखो सर्किट में यहां लिख के देना V naught equal to minus V C ऐसे। क्लियर हो गया ये सब लोगों को? श्मिट ट्रिगर से आप स्क्वायर वेव बना सकते हो, आप ट्रायंगल वेव बना सकते हो, तो इस टाइप के वेवफॉर्म आप जनरेट कर सकते हो। चलो भाई, तो ये जो है ना आस्टेबल और मोनोस्टेबल, ये मैं आपको कल कराऊंगा, ठीक है। कल कुछ क्वेश्चंस भी करा दूंगा, आज कोई क्वेश्चन या असाइनमेंट नहीं दे रहा हूं, ठीक है। ये वाले असाइनमेंट और क्वेश्चन कल मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। और परसों फिर हम लोग असाइनमेंट डिस्कस कर लेंगे। अब देखो भाई, ये जो लिंक है इस पे जाके आप स्पेशल क्लासेस अटेंड कर सकते हो, यहां पे आप पीवाईक्यू बना सकते हो। और रोहित आज जाके ट्राई करना बेटा, पॉजिटिव फीडबैक के भी बहुत सारे सवाल बन जाएंगे। आज स्टेबल मोनोस्टेबल नहीं बनेगा, मोनोस्टेबल बहुत रेयरली पूछते हैं, आज स्टेबल फिर भी पूछ लिया जाता है।
और देखो अगर आप अनअकैडमी ज्वाइन करते हो तो आपके पास दो प्लान्स हैं, प्लस और आइकॉनिक, दोनों में टॉप टीचर्स हैं, पूरा स्टडी मटेरियल ऐप पे अवेलेबल है, टेस्ट सीरीज इंक्लूडेड है। अगर आइकॉनिक वाले बच्चे को किसी नए क्वेश्चन में डाउट आता है तो कस्टम डाउट सॉल्विंग है उसके लिए, घर पे प्रिंटेड नोट्स भेजे जा रहे हैं, वन टू वन मेंटरशिप मिल रहा है बेटा, स्ट्रैटेजी और स्टडी प्लान बनवाया जा रहा है, और ओपन हाउस सेशन में you can interact via audio. और आप यहां पे ये देखिए बेटा कि अगर आप अनअकैडमी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप अंकित ई एस ई कोड लगाइए, प्लान डिसाइड करो, ड्यूरेशन डिसाइड करो, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिलेगा and you will come under my personal guidance. और चौबीस वाले बच्चे ना पंद्रह मंथ का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और अपनी तैयारी को एक कदम आगे रख सकते हैं, क्योंकि आप लोग बाकियों से एडवांस में चलोगे। अदर देन this बेटा अगर आप हमारे रिजल्ट्स देखोगे तो लास्ट ईयर हमने टॉप टेन में छह रैंक्स प्रोड्यूस किए थे इलेक्ट्रिकल में, और ई सी में भी टॉप रैंकर्स थे, तो आप लोग भी इनमें से एक हो सकते हो next year in GATE twenty twenty four if you join Unacademy using code Ankit E S E. Financial issue है तो बेटा ई एम आई के लिए जा सकते हो, यहां पे कोई इंटरेस्ट आपको नहीं पे करना है, मंथ ऑन मंथ अपनी फीस को पे कीजिए, मात्र दो घंटे में ई एम आई अप्रूव होती है, कम से कम पेपर वर्क है and you can repay it in a flexible amount of time. और देखो चौबीस वालों के लिए गुरुकुल बैच चल रहा है जिसमें ढांडे सर और गुरुपाल सर एनालॉग और मैथ्स आपका कवर कर रहे हैं। और तेईस वाले बच्चों के लिए हमने स्टार्ट किया रिवीजन के लिए रैंक इंप्रूवमेंट बैच, जिसमें आपका मैथ्स और नेटवर्क स्टार्ट हो चुका है इलेक्ट्रिकल का। मैं मशीन स्टार्ट कर रहा हूं revision from ninth of November. और ई सी वालों के लिए ऑलरेडी तीन सब्जेक्ट चल रहे हैं, मैथ्स, नेटवर्क और ई डी सी। और अगर आपको अनअकैडमी ज्वाइन करना है तेईस के लिए तो आप थ्री या फोर मंथ का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। कोड बेटा आप जानते हो अंकित ई एस ई। और ये है मेरा टेलीग्राम चैनल, जुड़े रहिए ताकि कोई भी क्लास मिस ना हो जाए। और इस सेशन का पी डी एफ आपको मिलेगा कम्युनिटी पे, अनअकैडमी ऐप के होम पेज पे जाना, कम्युनिटी में डिस्कवर पे, वहां मैं मिल जाऊंगा और सारे के सारे पी डी एफ मिल जाएंगे। So thank you everyone, thanks a lot बच्चों। अब हम लोग कल मिलेंगे सेम टाइम और कल इस मल्टी वाइब्रेटर को एंड करेंगे।